नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, नाखून काटने के समय और दिन को लेकर कई तरह की बातें कही जाती हैं। अक्सर बड़े बुजुर्ग यह कहते हैं कि इस दिन या बार को नाखून नहीं काटना चाहिए। आज जानते हैं कि नाखून काटने के लिए कौन सा दिन शुभ होता है। नाखून भले ही मृत कोशिकाओं से बने होते हैं, लेकिन हाथ पैर की खूबसूरती बढ़ाने में बहुत अहम होते हैं। सेहत की नज़र से भी नाखूनों को समय-समय पर काटने और साफ सुथरा रखने की सलाह दी जाती है। धर्मशास्त्रों में नाखून काटने को लेकर कुछ नियम बताए गए हैं। नाखून काटने के लिए सही दिन और दिन का कौन सा समय शुभ होता है, इसे लेकर लोगों के मन में असमंजस की स्थिति रहती है। धर्म और ज्योतिष के अनुसार सूर्यास्त के समय और इसके बाद यानी कि रात में कभी भी नाखून नहीं काटने चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी नाराज होती हैं और घर में गरीबी आती है। वहीं सप्ताह के अलग-अलग दिन में नाखून काटने से अलग-अलग फल मिलता है। आइए दोस्तों जानते हैं कि सप्ताह के किस दिन नाखून काटने से क्या फल मिलता है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और यूजफुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। नाखून काटने का दिन और उसका असर। सोमवार। सोमवार का संबंध भगवान शिव, चंद्रमा और मन से होता है। सोमवार को नाखून काटने से तमोगुण से मुक्ति मिल सकती है। मंगलवार। वैसे तो हनुमान जी को समर्पित मंगलवार के दिन नाखून और बाल काटने की मनाही की जाती है, लेकिन ये भी मान्यता है इस दिन नाखून काटने से कर्ज से भी मुक्ति मिलती है। बुधवार। बुधवार के दिन नाखून काटने से धन लाभ होता है। इसके अलावा करियर में बुद्धिमत्ता के जरिए पैसा कमाने के योग भी बनते हैं, इसलिए बुधवार का दिन नाखून काटने के लिए शुभ माना जाता है। गुरुवार। गुरुवार का दिन देवगुरु बृहस्पति को समर्पित है। इस दिन नाखून काटने से व्यक्ति में सत्व गुण बढ़ते हैं। शुक्रवार का दिन शुक्र ग्रह को समर्पित है और इसका संबंध प्रेम, धन, विलासता से है। शुक्रवार को भी नाखून काटने के लिए अच्छा दिन माना गया है। ऐसा करने से जीवन में रिश्ते मजबूत होते हैं। शनिवार। शनिवार के दिन नाखून नहीं काटना चाहिए। इससे कुंडली में शनि कमजोर होता है। साथ ही कई तरह के मानसिक शारीरिक कष्ट भी होते हैं और धन की हानि भी होती है।
रविवार। रविवार छुट्टी होने के कारण लोग नाखून बाल काटने के लिए रविवार के दिन को सबसे ज़्यादा उपयुक्त मानते हैं, लेकिन शास्त्रों के अनुसार रविवार के दिन नाखून नहीं काटने चाहिए। रविवार का दिन सूर्यदेव को समर्पित होता है। सूर्यदेव की कृपा से ही आत्मविश्वास और मान सम्मान मिलता है। अगर रविवार को नाखून काटे जाएं तो आत्मविश्वास में कमी आती है, इसलिए रविवार के दिन नाखून नहीं काटने चाहिए। दोस्तों, ज्योतिष और शास्त्रों के अनुसार अलग-अलग दिन नाखून काटने से अलग-अलग परिणाम मिलते हैं। उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसे लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। और भी यूज़फुल वीडियोस के लिए चैनल को Subscribe कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। आज के लिए बस इतना ही। जल्द ही मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।